दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपकी संपूर्ण मनोकामना पूरी हो जाए तो आज के इस वीडियो में एक ऐसे दुर्लभ Totke के बारे में हम आपको बताएंगे जिसे करने से सभी इच्छाएं तुरंत ही पूरी होने लगती हैं। और सबसे ज़्यादा खास बात तो इस प्रयोग की ये है कि इसमें किसी भी तरह की जड़ी बूटी या कोई और सामग्री की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं पड़ती है। सिर्फ कागज के इस्तेमाल करते हुए ही आप अपनी संपूर्ण मनोकामना को पूरा करवा सकते हैं। इस प्रयोग को करने के लिए संपूर्ण विधि के बारे में हर एक बात को सुनना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, तभी आप इस प्रयोग को सही से कर पाएंगे। तो अंत तक इस वीडियो को ध्यान से देखें जिससे कोई भी गलती बिल्कुल भी ना हो। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले भगवान शिव को नमस्कार कर लें और कमेंट में जरूर लिखें कि हे भगवान शिव, आपको हम नमस्कार करते हैं, ओम नमः शिवाय। इस प्रकार लिखकर अब इस दुर्लभ जानकारी को आप सुनें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे दुर्लभ खास विधि आपको हमेशा मिलती रहे, क्योंकि इसी चैनल में सबसे ज़्यादा खास विधि आपको बताई जाती हैं। तो दोस्तों, इस प्रयोग को करने के लिए आप सिर्फ एक कागज़ ले लें, कोई भी ऐसा कागज़ जो बिल्कुल वाइट हो। ध्यान रखें कि कॉपी या रजिस्टर का पन्ना फाड़ कर इस प्रयोग को आपको नहीं करना है, क्योंकि उसमें लाइन बनी होती है, इससे मनोकामना खंडित आपकी हो सकती है। तो आप बिल्कुल वाइट कागज़ ले लें और उस पर आपको पेन का इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि पेन के स्थान पर गूलर के पेड़ की लकड़ी का इस्तेमाल आपको करना है। और स्याही के लिए सिंदूर, भीमसेनी कपूर, पुदीना के फूल का इस्तेमाल करना है। इसकी स्याही बनाने की जो विधि है बस वही ही सबसे ज़्यादा शक्तिशाली और ख़ास है। तो इसकी स्याही बनाने के लिए आप पुदीने के फूल अगर आपको मिलते हैं तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो इसके स्थान पर आप पीपरमिंट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और पीपरमिंट आपको कहीं भी आसानी से पान की दुकान पर मिल जाएगी। इसके साथ आपको भीमसेनी कपूर भी बराबर मात्रा में मिला देनी है और अजवाइन सत भी इसमें मिला देना है। ये सभी चीज़ें आपको पंसारी की दुकान पर या किसी भी जड़ी बूटी की दुकान पर आसानी से मिल जाएंगी। ये हर जगह इजीली अवेलेबल हैं। फिर से आप नोट कर लें कि पीपरमिंट, अजवाइन सत और भीमसेनी कपूर बराबर मात्रा में आपको लेनी है। ये तीनों चीज़ें और एक स्टील की कटोरी में आपको इन्हें मिला देना है। जब आप ये सब चीज़ें खरीद कर ले आएंगे तो ये सभी चीज़ें सॉलिड फॉर्म में होंगी, जैसे भीमसेनी कपूर, अजवाइन सत और पीपरमिंट। जैसे ही बराबर मात्रा में आप इसे मिला देंगे किसी भी छोटी सी बोतल में डालकर तो ये लिक्विड हो जाएगा, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट लिक्विड की तरह। और आपको बता दें कि आपको बस इसी लिक्विड की स्याही रूप में इस्तेमाल करना है। इस प्रयोग विधि में इस्तेमाल होने वाली स्याही किस तरह बनाई जाती है ये उसकी विधि है। फिर इस तरह से लिक्विड बना लेने के बाद आप इसमें सिंदूर मिला दें या किसी भी hanuman मंदिर में जाकर आप hanuman जी की मूर्ति से सिंदूर ले आएं और इस लिक्विड में मिला दें। इससे आपकी ये स्याही पूर्ण रूप से अब तैयार हो जाएगी। कागज पर मनोकामना लिखने के लिए अब आपको मनोकामना पूर्ति के लिए गुलर की छोटी सी लकड़ी लेनी है और इसी स्याही के इस्तेमाल करते हुए, यानी जो आपने बनाई है कपूर, पीपरमिंट और अजवाइन के सस से, इसी का इस्तेमाल आपको करना है। इसी स्याही से बस आपको कागज पर सर्वप्रथम ओम हन हनुमते नमः लिख देना है। लिखकर राम नाम 8 बार लिख देना है और उसके बाद अपनी कोई भी मनोकामना या इच्छा आप लिख दें उस कागज पर जो भी आप चाहते हैं। ध्यान रखें कि सिर्फ एक मनोकामना उस पर लिखनी है, दूसरी अलग-अलग मनोकामना के लिए इस प्रयोग को दोबारा किया जा सकता है दूसरे कागज पर। क्योंकि इस प्रयोग को किसी भी दिन और किसी भी समय कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको बस अपनी मनोकामना लिखकर अंत में लिखना है कि श्री राम सेवक hanuman पूर्ण करो भक्त के काज। बस इस तरह लिखने के बाद आप उस कागज को थोड़े से कपूर की सहायता से जला दें और कागज की राख को उठाकर किसी भी तुलसी के पौधे में डाल दें। लगातार 11 दिन इसी प्रयोग को करने से हर मनोकामना तुरंत पूरी हो जाती है। जैसे ही आप इस कागज को जलाएंगे तो तुरंत ही ऊर्जाएं आपके कार्य को संपन्न करने के लिए जागृत हो जाएंगी, क्योंकि ये ऐसा अचूक प्रयोग है जिसे इस संपूर्ण विधि को समझकर अगर किया जाए तो हर इच्छा पूरी होती ही है, इसमें किसी भी प्रकार का संदेह नहीं है। इसीलिए वीडियो को दोबारा देखकर समझ लें जिससे कोई भी गलती ना हो और संपूर्ण विधि आपको समझ में आ जाए। तो आज के लिए इतना ही। जय श्री राम, जय hanuman.